हे गाइस Assalamualaikum। आज हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे स्लीव्स अटैच करना, जो कि रेडीमेड कुर्ती पे अटैच करना। तो ये देखिए रेडीमेड कुर्ती है जो कि आर्म होल्ड सिली हुई है। तो चलिए हम लोग इसको अटैच करते हैं। तो ये देखिए हमारा कपड़ा लेलॉन यानी कि ये लैकरे का है। तो इसको सिलने के लिए हमें पेपर की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम लोग पेपर की पतली पतली पट्टी कटिंग कर लेंगे। तो चलिए हम लोग पहले तो कपड़े को फोल्ड करके पेपर रखकर स्लीव्स की stitching कर लेते हैं। तो चलिए आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कि इस पर रख के हमें stitching करनी है। विदाउट पेपर stitching करेंगे तो धागा ख़राब आएगा और पेपर लगा के stitching करेंगे तो सिलाई अच्छी आएगी। तो जब तक ये सिलाई होती है आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो ये देखिए हमारा स्लीव्स तैयार हो चुका है। अब हम इसके पेपर को रिमूव कर लेंगे, जो कि पेपर हमारा रिमूव हो चुका है। हमारी दोनों स्लीव्स सिल चुकी है। तो चलिए पहले तो हम लोग इस सेंटर से इसको निशान लगा लेते हैं। पहले तो हम लोग साइड का सिल लेंगे। ये आप देख सकते हैं कि सिलाई हमारी सिक्स इंच पे होगी। और ये आर्म होल की निशान हम लोग लगाते हुए इसको stitching कर लेंगे। पहले स्लीव्स को सिल लेंगे, फिर उसके बाद अटैच करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी स्लीव्स सिला सिला चुकी है। अब हम इसको निशान लगाते हुए पहले सीधा कर लेंगे और इसका बीच का सेंटर कट कर लेंगे। तो ये हमारा कट हो जाएगा। तो अब हम इसको स्लीव्स को कपड़े से आर्म होल को रखते हुए अटैच कर लेंगे। ये सीधा पॉइंट पर इस बीच के सेंटर को रख के पिन कर लेंगे ताकि ये कपड़ा इधर से उधर ना हो जाए। और ये पिन करके हम लोग इसको अटैच करेंगे और स्लीव्स और हमारी कुर्ती दोनों ही कपड़े सीधे रहेंगे और एक पे एक रख के हमें stitching करनी है और पेपर लगाते हुए। तो चलिए हम लोग इसको स्टिच कर लेते हैं। सो गाइस हमें बीच के सेंटर से सिलाई करनी है, जो कि हमारी आधी स्लीव्स की सिलाई हो चुकी है। ये देखिए बीच सेंटर हमारा बीच में आ रहा है। तो चलिए हम इधर से धागे को कट करके दूसरी तरफ से भी stitching कर लेते हैं। रखते हुए हमें धीरे धीरे इसकी stitching करनी है और बीच में सेंटर से नीचे जाते हुए मिला लेना है। तो चलिए धागे को कट कर लेते हैं और हमारी स्लीव से अटैच हो चुकी है। अब हम इसके पेपर को रिमूव कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि स्लीव्स कितनी आसानी से अटैच हो चुकी है, जो कि बहुत ही अच्छा पड़ रहा है। तो आपको भी बना आपको भी अगर readymade sleeves अटैच करना हो कुर्ती में तो ऐसे ही स्टिच करके स्लीव्स को अटैच करिए। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।